rss और भारतीय जनता पार्टी के मौजूदा रिश्तों की जिस सच्चाई पर अब तक केवल चर्चाएँ हो रही थी, अब कहीं ना कहीं rss प्रमुख Mohan Bhagwat ने उन चर्चाओं को साफ कर दिया। अब Bjp की पेरेंट बॉडी कहे जाने वाली rss के प्रमुख Mohan Bhagwat ने loksabha चुनाव परिणाम के बाद अपनी पहली प्रतिक्रिया दी। Mohan Bhagwat सोमवार 10 जून को नागपुर में संघ के कार्यकर्ता विकास वर्ग के समापन में शामिल हुए। यहाँ भागवत ने चुनाव, राजनीति और राजनीतिक दलों के रवैये पर बात की। नमस्कार, मैं शेख जूही, आप देख रहे हैं the Nagari news. Mohan Bhagwat ने मणिपुर हिंसा और loksabha चुनाव में राजनीतिक दलों के रवैये पर बड़ी बात कही। भागवत ने कहा, एक साल से मणिपुर शांति की राह देख रहा है, इससे पहले 10 साल शांत रहा और अब अचानक जो कलह वहां पर उपजी या उपजाई गई, उसकी आग में मणिपुर अभी तक जल रहा है। इस पर कौन ध्यान देगा? प्राथमिकता देकर उस पर विचार करना चाहिए, उनका कर्तव्य है विचार करना।
अब एक साल से मणिपुर शांति की राह देख रहा है, उसके पहले दस साल शांत रहा, पुराना गन कल्चर समाप्त तो हो गया ऐसा लगा, और अचानक जो कलह वहाँ पर उपज गया या उपजाया गया, उसकी आग में अभी तक जल रहा है, त्राही त्राही कर रहा है, कौन उस पर ध्यान देगा? प्राथमिकता देके उसका विचार करना ये कर्तव्य है।
भगवत ने कहा, संसद में दो पक्ष जरूरी है, देश चलाने के लिए सहमति जरूरी है। संसद में सहमति से निर्णय लेने के लिए बहुमत का प्रयास किया जाता है, लेकिन हर स्थिति में दोनों पक्ष को मर्यादा का ध्यान रखना होता है। संसद में किसी प्रश्न के दोनों पहलू सामने आए, इसलिए ऐसी व्यवस्था है, लेकिन ऐसा कभी नहीं हुआ कि विपक्ष को दुश्मन कहा जाए। विपक्ष को विरोधी पक्ष की जगह प्रतिपक्ष कहना चाहिए। सुनिए Mohan Bhagwat ने क्या कुछ कहा।
प्रकार प्रचार के दौरान हमारे करने से समाज में मनमुटाव बढ़ेगा, दो गट बटेंगे, आपस में शंका संशय उत्पन्न होगा, इसका भी ख्याल नहीं रखा गया और विना कारण संघ जैसे संगठनों को भी उसमें खींचा गया। टेक्नोलॉजी का सहारा करके असत्य बातें परोसी गई, नितांत असत्य।